यह बाहर से कितना मस दिख रहा है ना बहुत एक गजब दिख रहा है बाहर से जैसी कि आप लोग देख सकते हैं यह पीछे बहुत सारे तौप रखे हुए यानि कि तीन तौप यह रखे हुए यहाँ एक वहाँ एक है तो दोस्तों जैसी कि आप लोग पीछे देख रहे काफ़ी इंट्रेस्टिंग वीडियो होने वाली है तो वीडियो में एंडिंग तक बने रही है यह बाहर से कितना मस दिख रहा है ना बहुत गजब दिख रहा है बाहर से तो फोट के अंदर इंटर होते ही कुछ इस तरीख का इंट्रेश आपके सामने आएगा पीछे भी अब देख सकते हैं कुछ बना हुआ है और फोट के अंदर ये गाव बसा हुआ है चलिए इसी के अंदर अभी हम इंटर होते हैं कि अधर से कुछ इस तरीके से हैं तो दोस्तों सीडियों की मदद से फाइनली मैं उपर चड़ चुका हूं जैसी कि आप लोग देख सकते हैं यह पीछे बहुत सारे तौप रखे हुए यानि कि तीन तौप या रखे हुए यहां एक वहाँ एक है और अब कुछ इहां पर आसैसी अधर है इधर का पूरा शेहर यहां से अच्छा दिख रहाए एक दूंव्म यहां से शेहर का नजारा कितना मस दिख रहा है तो दोस्तों ये तो आप लोग को दिखा दिया हो मैं अभी और यहां से इस तरफ जाएंगे किले की एंडिंग तक गेट तक में क्यूंकि यहां पर एक गाव बसा हुआ है तो अंदर तक पूरा जाके देखेंगे हम लोग जैसा कि मैंने बताया था देखिए किले की अंदर ही पुरा गाव बसा हुआ है इसके पिछे भी देखिए किले का गेट है यहां से अभी हमें उपर जाना है यहां मस्जिद भी है उपर इसके उपर से पुरा शेयर का नजारा देखने को मिल रहा है बहुत लंबा सीडी चड़ने के बाद में पुरा जंगल अंगल हो गया यहां पर पीछे की तरफ बहुत बड़ा मस्जिद है चलि आप लोग को इसको भी दिखाते हैं चलि दोस्तों आप लोग को पूरे अंदर से मस्जिद को दिखा देता हूं अंदर बहुत ही देखने लाइक कुछ चीज है आप लोग को दिखा देता हूं तो दोस्तों वीडियो को यही पर खतम करते हैं पूरा किला आप लोग को मैंने दिखा दिया किले के अंदर गाव बस चुका है और कुछ लोग तो क्रिकेट भी खेल रहे हैं बाकी कुछ देखने लाइक चीज आवी बचा नहीं है जो कुछ ता मैंने इस वीडियो में पू करो चैनल को सब्स्राइब करो